कहना है एक गितू उस समय का है जब भीम इस्कूल में पढ़ने के लिए जाते हैं और खाना खाने के बाद उन्हें बहुत तेज से प्यास लगती है और पानी पीने के लिए जैसे ही गए हैं वैसे ही चपरासि ने भीम को डाट दिया है आज भीम जो हैं बिना पानी पिए रोते हुए अपने घर आये हैं और आज भीम की मा भीम बाई ने देखा है कि सायद मेरी भीम के साथ में कोई घटना घटी है इसलिए मेरे भीम रोते हुए चले आ रहे हैं और आज भीम अपनी मां से कहते हैं कि मां ये कैसा संसार है यहां कैसे लोग रहते हैं कि पानी नहीं पीने देते मैया आज भीम अपनी मां से कहते हैं मां कैसे लोग हैं यहां यह पानी क्यों नहीं पीने देते हैं आज मा की आखों से आशो टपकाएं और उन आशों को देख करके भीम कहते हैं कि मा तेरे इन आशों की सोगंध किसी दिन मैं पानी का सहलाब बहा दूंगा मैया क्या बोले हैं कहते मा कहते हैं कि प्यास मां मेरी जान लेती है कि प्यास मां मेरी जान लेती है भीति भाव विकार भीति भाव विकार सिला का समाज लेती है प्यास मां मेरी जान लेती है कि प्यास मां मेरी जान लेती है आज भीमा भाव कहती है कि बेटा आपको प्यास लगती है आप घर से पानी खुब पी के जाया करो और वहां से जब आया करो इसकूल से तब घर पे कस की पानी पिया करो और क्या बोली है अधीर पेते हैं मां प्यासा रहूं पर मुझे मां है पढ़ेना अभी सब सहूंगा मुझे ना ही लगेना अभी सब सहूंगा मुझे ना ही लगेना क्यों बेवती इंतहान लेती है क्या आसिमा मेरी जान लेती है क्या आसिमा लेती है भीदि भाविका भीदि भाविका सिला का समाज लेती है क्या आसिमा मेरी जान लेती है प्यास्मा मेरी जान लेती है